Nimrat Kaur Ahluwalia और Priyanka Chahar Choudhary दोनों के बीच में पता नहीं किस तरीके की राइवलरी थी, हम नहीं जानते। लेकिन इतना ज़रूर जानना चाहते हैं कि आखिरकार निमृत ने ऐसा क्या कर दिया है कि जनता तो उनके पीछे ही पड़ी रहती है दोस्तों। जी हाँ, अब जहाँ पर प्रियंका की तरह ही रेड ड्रेस में फ़ोटो खिंचका खिंचवा कर पोस्ट करने की बात ले लीजिए या फिर प्रियंका की तरह ही पार्टी आउटफिट पहनने के लेकर निमृत का ट्रोल होना लीजिए। अब दोस्तों हाल फ़िलहाल तो बात यह है कि media ने भी नहीं छोड़ा पीछे, वो भी अच्छी स्टोरीज निकालने में बहुत ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा ही चैन रहती है, बेकरार रहती है। नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। आ गया है या राहुल भोज यारों का यार। तो फटाफट इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करने के लिए राहुल भोज 1515 मिलिए, वहाँ पर चटपटी बातचीत करेंगे। तो जैसा कि हम सबको पता है कि Nimrt Kaur Ahluwalia जी को रिसेंटली जो है काफी ज्यादा ट्रोल किया गया था ये बात पे कि भाई कुछ तो अपना कर लो एटलीस्ट। वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो निमृत जी का जो एक रेड ड्रेस में पोस्ट है, बहुत ज्यादा स्मोकी हॉट लग रही है निमृत, लेकिन कहीं ना कहीं दोस्तों उस ड्रेस वो ठीक है, लेकिन नीचे कमेंट सेक्शन आप पढ़ेंगे तो भी इतने सारे नेगेटिव कमेंट्स है जहाँ पे लोग यही कह रहे हैं कि अरे ये तो कॉपी कैट है, ये तो कॉपी कैट है, ये तो कॉपी कैट है। बट अब दोस्तों यहाँ पर हद तो तब होती है जब एमसी स्टैन के शो पे पहुँचती है निमृत। निमृत की ड्रेस अब बहुत ही ज्यादा सिमिलर थी प्रियंका की ड्रेस से। जी हाँ दोस्तों, ये बात तो हम सबको पता है, वो ब्लैक वाली जो ड्रेस है। और वहीं पर आप लोगों को बता दूँ तो media ने भी निमृत को पहचाना नहीं और प्रियंका प्रियंका चिल्लाने लग गए। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको ये लाइव फुटेज बताता हूँ कि ये देखिए, बेचारी निमृत जी, निमृत जी को यहाँ पर Priyanka Chahar Choudhary के नाम से पुकारने लग गए लोग और यही कहने लग गए कि यार क्यों क्यों काय को किस लिए। और निमृत जी का मुँह जो है वो बेचारी इतना खुशी से एंथुजियास्टिकली शिव के साथ फोटो खिंचा रही थी, लेकिन जब उन्होंने प्रियंका का नाम सुना तो ऐसे करते हुए नजर आए। खैर प्रियंका और इनकी दुश्मनी की वजह क्या है ये तो हम सबको पता ही है दोस्तों कि आखिरकार क्यों जो है प्रियंका जो है इस तरीके से चीजें करती हैं, ये तो हम सभी जानते हैं। लेकिन अगर बात की जाए दोस्तों तो यहाँ पर प्रियंका और निमृत के बीच की लड़ाई कब खत्म होगी ये जानना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। निमृत जी ने काफी बार बिग बॉस के घर में प्रियंका को बोला था, प्रियंका ने काफी बार निमृत को इग्नोर किया था, लेकिन आखिरकार क्या हुआ? अभी रिसेंटली इनफैक्ट होली पार्टी में जब प्रियंका को पूछा जाता है कि किसके ऊपर आप जो है वो गुब्बारा बलून फोड़ना चाहोगे होली का, तो वो बोलती है यार अब तो बिग बॉस छोड़ो, अभी बिग बॉस की बात मुझे नहीं करनी है। जी हाँ दोस्तों, कहीं ना कहीं <laughs> media भी बहुत तेज है और वो प्रियंका के मुँह से निमृत का नाम निकलवाना चाह रहे थे, लेकिन निमृत लेकिन प्रियंका भी बड़ी स्मार्ट है कि उसने ये नाम नहीं बोला। खैर वैसे आपको क्या है कहना कमेंट करके जरूर बताइएगा। बने रहें चैनल के साथ, देखते रहें Telly Khazana. Bye bye.